हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लेसन फोर शब्दानाम परिचय के बारे में पढ़ेंगे। इसका मतलब शब्दों का परिचय, शब्दों के बारे में जानेंगे, नए नए शब्दों के बारे में। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं अकारांत पुल्लिंग शब्द, मतलब जो अ से ख़त्म होते हैं। तीन जेंडर होते हैं, मैस्कुलिन हम पढ़ेंगे, मेल वर्ड्स, जो तीन जेंडर्स होते हैं हमारे संस्कृत में, और नंबर्स के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम नंबर्स के बारे में पढ़ते हैं। संस्कृत में तीन नंबर होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। जैसे सिंगुलर प्लूरल इंग्लिश में होते हैं, इसी तरह संस्कृत में तीन वचन होते हैं, एक वचनम, द्विवचनम, बहुवचनम। एक वचनम मतलब जब हम किसी एक चीज़ के बारे में बात करते हैं, जैसे एक अध्यापक। दो, द्विवचनम मतलब दो अध्यापक, और बहुवचनम मतलब अनेक अध्यापक, मतलब दो से ज़्यादा अध्यापक। तो जब हम पुल्लिंग वर्ड मतलब मेल वर्ड की बात करते हैं तो हम संस्कृत में एक शब्द के लिए उसके आगे विसर्ग लगाते हैं, तो हम लिखेंगे अध्यापकः। जब दो टीचर्स की बात करते हैं तो अध्यापकौ, लास्ट में औ की मात्रा। और जब बहुवचन की बात करते हैं मतलब दो से ज़्यादा नंबर्स की बात करते हैं तो हम अध्यापकाः, लास्ट में आ की मात्रा के बाद विसर्ग लगाते हैं, और दो में औ की मात्रा लगाते हैं और एक में अह की मात्रा लगाते हैं। तो इस तरह से बच्चों हम एक वचन के बारे में, द्विवचन के बारे में और बहुवचन के बारे में पढ़ते हैं। इसके बाद हम स्त्रीलिंग को देखते हैं। स्त्रीलिंग मतलब जो फीमेल वर्ड्स होते हैं, तो उनके एक वचन में एक लड़की है जैसे, तो हम उसको लिखेंगे बालिका, दो लड़कियां हैं तो बालिके, और तीन उससे ज़्यादा लड़कियां हैं तो बालिका। तो इस तरह से हम शब्दों को लिखते हैं। उसके बाद हम पढ़ते हैं नपुंसकलिंग। नपुंसकलिंग मतलब कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो ना मेल में आते हैं ना फीमेल में आते हैं, जो, जो नॉन लिविंग थिंग्स होती हैं। तो जैसे फूल है, तो एक फूल तो हम लिखेंगे पुष्पम, ये एक वचन हो गया। दो फूल ये हो गया द्विवचन, तो इसको लिखेंगे पुष्पे। और दो से ज़्यादा फूल जब रहते हैं तो उसको लिखते हैं पुष्पाणी, मतलब लास्ट से पहले छोटी की मात्रा लगाते हैं। तो इस तरह से हम नपुंसकलिंग में एक वचन, द्विवचन और बहुवचन को लिखते हैं। अब इसके बाद हम ये समझते हैं कि वचन कितनी तरह के होते हैं। वचन संस्कृत में तीन तरह के होते हैं, जैसे एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। एक वचन मतलब एक चीज़ के लिए जब बात होती है, द्विवचनम मतलब जब दो चीज़ों के बारे में बात होती है, और तीन, दो से ज़्यादा चीज़ों के बारे में जब बात होती है तो हम उसे बहुवचन बोलते हैं। और लिंग, लिंग मतलब मेल, फीमेल या न्यूटर, जैसे आपने इंग्लिश में पढ़ा है, इसी तरह संस्कृत में होता है पुल्लिंग, स्त्रीलिंगम और नपुंसकलिंगम। तो एक के लिए, पुल्लिंग के लिए हमें खगह, अह की मात्रा लगानी होती है, विसर्ग लगाना होता है। और स्त्रीलिंग के लिए दो, जब हम स्त्रीलिंग की बात करते हैं तो ए की मात्रा, बालिके। और जब बहु नपुंसकलिंग मतलब आम, आम जैसे उसका कोई लिंग नहीं होता, नॉन लिविंग थिंग है, तो उसमें आम्राणी। तो इस तरह से हम एक वचन, दो वचन और बहुवचन के बारे में पढ़ते हैं। जैसे एक अध्यापक, एक अध्यापक होगा तो हम क्या पढ़ेंगे? अध्यापकः। अनेक अध्यापक होंगे तो अध्यापकाः, और दो अध्यापक हैं तो अध्यापकौ। एक लड़की बालिका, दो लड़कियां बालिकाः, बालिका, और जब बहुत सारी लड़कियां होती हैं तो बालिकाः। इसी तरह से फूल, एक फूल तो पुष्पम, दो फूल तो पुष्पे, और बहुत सारे फूल तो पुष्पाणि। तो इस तरह से हम एक वचन, द्विवचन और बहुवचन और स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और नपुंसकलिंग के बारे में पढ़ते हैं। तो अब हम कुछ इसका एक्सरसाइज पार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों का हिंदी में अर्थ लिखिए। हिंदी में अर्थ मतलब शशकः। शशकः किसको बोलते हैं? खरगोश को। पुष्पम, पुष्पम किसको बोलते हैं बच्चों? फूल को। कपि किसको बोलते हैं? बंदर को। तो इस तरह से हम अलग-अलग शब्दों के हिंदी शब्द लिख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें कुछ शब्दों दिए हुए हैं, उनको लिंग छांट कर लिखना है। अब जैसे हम नपुंसक लिंग की बात करें तो कौन-कौन से शब्द आ जाएंगे? पर्णम, ध्वज झंडा, पुष्प, पुस्तकम, पुस्तकम नपुंसक लिंग में आ जाएगा। और हम स्त्रीलिंग की बात करें तो स्त्रीलिंग में कौन-कौन से आ जाएंगे? सिंही, मरनारी, ये सब स्त्रीलिंग में आ जाएंगे। और पुल्लिंग में हंसः, झषः, कपिः मतलब बंदर, तो ये पुल्लिंग में आ जाएंगे। तो इस तरह से बच्चों हम अलग-अलग शब्दों को पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग में छांट सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ पिक्चर्स बनी हुई हैं, इसमें हमें उनके नंबर्स लिखने हैं। तो जैसे दो, दो चीज़ें हैं तो ये कौन सा वचन हो गया? द्विवचन। द्विवचन। जब दो चीज़ें होती हैं तो हम उसको द्विवचन कहते हैं। एक चीज़ होती है तो एक वचन।
ये दो से ज़्यादा है तो ये क्या हो गया? बहुवचन। एक है तो एक वचन। तो इस तरह से बच्चों हम अलग-अलग नंबर्स को नाम देते हैं। तो बच्चों ये था वचन और लिंगों के बारे में।